प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के भाई प्रह्लाद दामोदर दास मोदी और उनका परिवार मंगलवार को कर्नाटक के मैसूर जिले के कड़ाकोला गांव के पास कार का एक्सीडेंट होने से घायल हो गए। दरअसल ये घटना तब हुई जब दामोदर दास कार से अपने परिवार के साथ बेंगलुरु से पर्यटन स्थल बांदीपुर की ओर जा रहे थे। सूत्रों ने कहा कि ड्राइवर ने नियंत्रण खो दिया और कार सड़क के डिवाइडर से टकरा गई। बता दें कि हादसे में सत्तर वर्षीय दामोदर दास मोदी की ठुड्डी में चोट लग गई। उनके बेटे, बहू और उनके छह वर्षीय पोते को भी चोटें आई हैं। साथ ही ड्राइवर भी घायल हो गया। हालांकि एयरबैग सही समय पर खुल गए, जिससे बड़ा हादसा होने से टल गया। सूत्रों ने बताया कि कार के आगे का हिस्सा पूरी तरह टूट गया है। वहीं मैसूर पुलिस अधीक्षक सीमा लटकर और अन्य लोग घटनास्थल के लिए रवाना हो गए। मैसूर साउथ पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज कराई गई है। सभी घायलों को जेएसएस अस्पताल में भर्ती कराया गया है। अस्पताल अधीक्षक डॉक्टर मधु ने बताया कि सभी घायल खतरे से बाहर हैं।